यह सफ़ेद चीज़ कड़ी पत्ता मीठा नीम के पौधे को एक ही बार में हरा और घना कर देगी। यह घुलनशील है और इसे जब आप अपने कड़ी पत्ते के पौधे में डालोगे तो पौधे की रुकी हुई Growth फिर से शुरू हो जाएगी एक ही बार में। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा, यदि आपने कड़ी पत्ता मीठा नीम का पौधा लगा रखा है, यदि उसकी Growth रुक चुकी है या वो बढ़ नहीं रहा है, बिल्कुल साइड ब्रांचेस नहीं निकल रही हैं, तो इस चीज़ को ज़रूर ट्राई करें आप। तो सारी जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे आर के gardening यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त राजेंद्र। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। कड़ी पत्ता मीठा नीम का पौधा हमारे खाने का टेस्ट तो बढ़ाता ही है, इसके साथ साथ ये आयुर्वेद में भी बहुत काम आता है। तो यहाँ पे जो कड़ी पत्ता मीठा नीम का जो पौधा देख रहे हैं, इसमें साइड ब्रांचेस बहुत निकल रही हैं। तो जिन लोगों के कड़ी पत्ते मीठे नीम के पौधे की Growth नहीं हो रही है या अचानक से आपका पौधा सूख रहा है, तब क्या करना चाहिए, कैसे हम अपने पौधे को हरा घना करें। सबसे पहले तो आपको ये करना है कि आपका पौधा ज़मीन पे लगा है या गमले में लगा हुआ है तो उस पौधे का आपको पानी बंद कर देना है, क्योंकि ज़्यादा पानी यदि आप देंगे तो पौधे की जड़ें गल जाएंगी। तो इसलिए पानी दें आप तो सीमित पानी दें अपने कड़ी पत्ते मीठे नीम के पौधे में। तो हमने इस पौधे में पानी मैं उतना ही देता हूँ, बस पौधा जीवित रहे। अब दूसरी चीज़, कड़ी पत्ता मीठा नीम के पौधे को देखिए आप ऐसी लोकेशन पे रखें, यदि गमले में लगा हुआ है तो डायरेक्ट इस पर पूरे दिन की धूप आती रहे। जितनी धूप आएगी उतना ही हमारा कड़ी पत्ता मीठा नीम का पौधा विकास करेगा और जो धूप आती है हमारे पौधे पर उससे हमारा पौधा भोजन उठाता है। तो डायरेक्ट आप अपने पौधे को धूप में रखें, जैसे कि आप देख सकते हैं कि धूप में पौधा रखा हुआ है। अब मेन चीज़ आ जाती है कि इसमें कौन से फर्टिलाइज़र हमें देने चाहिए जिससे पौधा बहुत तेज़ी से बढ़े। तो यहाँ पर ये जो एक चम्मच आप ये जो वाइट कलर की जो चीज़ देख रहे हैं, ये हमने एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस ली है, ये घुलनशील होती है। तो यदि पौधे की बिल्कुल Growth रुक चुकी है या पौधा सूख रहा है, तब जाकर इसे आप एक चम्मच डाल दीजिए। आप गमले में भी डाल सकते हैं और पानी में भी। तो हमने एक गिलास पानी लिया हुआ है और एक चम्मच एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस लिया हुआ है। इसमें सूक्ष्म पोषक तत्व भरपूर होते हैं। ये पौधे की जो Growth रुकी होती है उसको फिर से शुरू कर देती है। तो हमने एक गिलास पानी में एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस को अच्छे से घोलने के बाद में इसे हम इस पौधे में डाल देंगे और एक ही बार में आपके पौधे पर आपको फ़र्क दिखने लगेगा, आपके पौधे की Growth होने लगेगी, साइड ब्रांचेस निकलने लगेंगी। तो इस तरीके से आप अपने कड़ी पत्ते मीठे नीम के पौधे को हरा घना बना सकते हैं। हमें उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक।